हेलो फ्रिंट्स वेलकम टू मैं यूट्यूब चैनल और आज मैं शेयर कर दीँ रेड वेलवेट स्पॉंज की रेसिपी के लिए सबसे पहले हम 250 क्राम मैदा लेंगे उसमें एक चमच बेकिंग पाउडर डालेंगे आधा चमच बेकिंग सोड़ा और चार बरे चमच पिसी हुई शक्कर डालेंगे इन सभी को हम अच्छी तरह से मिला लेंगे अब इसमें एक छोटा चमच कोको पाउडर डालेंगे और उसको भी हम अच्छे से मिला लेंगे अब एक कटोरी में 60 ग्राम मक्षन लेंगे उसमें हम एक कटोरी दूड डाल देंगे उसमें अब हम डालेंगे एक चमच बनीला ऐसेंस इसमें हम एक पार मिक्स कर लेते हैं इसको हम ड्राइं इंगरीन्स में मिला लेंगे थोड़ा थोड़ा करके हम सारा वेट इंगरीन्स ड्राइं इंगरीन्स में अच्छे तरह से मिला लेंगे अब हम इसमें दो चम्मच दही डालेंगे एगलेस केक बनाने के लिए हमें दही या बटर मिल्क टालना बहुत जरूरी होता है अब हम इसमें एक चम्मच रेट जेल पूट कलर डालेंगे अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे अब हम इसमें एक चम्मच एपल सिडाल विनेगर डालेंगे विनेगर का टेस्ट रेड वेल्वेट स्पॉंज को बाकी सब स्पॉंज से अलग बनाता है यह देखिए बहुत ही प्यारा रेड कलर आ गया है हमारा बैटर तैयार हो गया है तो हम इसे बेकिंग टिन में डालेंगे बेकिंग टिन को अच्छे तरह ओइल से ग्रीज कर देंगे और इसके बाद हम इस पे सुखा मैदा छिड़क कर बेकिंग टिन को तैयार कर लेंगे अब हम इसमें केक के बैटर देंगे को डाल देंगे एक बाद टैप कर लेंगे हम इसे 180 तेड़ी प्री हीटेड अवेन में 20-25 मिनिट पेक कर लेंगे इसे अच्छे तरह से ठंडा होने के बाद ही डी मूल्ड करें रेट वेलबेट स्पॉंज केक तैयार है कर दोडिक तरह सक्वांस स्प्राइब प्राइब धार शार कर दोड़ाब प्राइब झाल झाल